हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विकास। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि अगर आपके पास हायर का एसी है, जिसे लोग हेयर या हायर here कहते हैं, अलग अलग नाम से लोग कहते हैं, जिसको जो कंफर्टेबल लगे, तो हायर के एसी में टाइमर कैसे सेट करें। यहाँ पे हम दो तरीके से टाइमर सेट कर सकते हैं। मेरे पास ऐसा रिमोट है, आपका भी लगभग ऐसा ही रिमोट होगा। तो यहाँ पे हम एसी ऑन करने का टाइम और एसी ऑफ करने का टाइम सेट कर सकते हैं। मैं आपको दोनों समझाता हूँ। तो देखिए, ये रहा मेरा रिमोट, आपका भी लगभग सेम होगा, थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है। नीचे ध्यान दीजिए, यहाँ पे टाइमर ऑप्शन लिखा है, बटन है, आपके दो बटन होंगे शायद। यहाँ पे टाइमर ऑन टाइमर ऑफ करके सबसे पहले देखिए मेरा एसी अभी ऑफ है, रिमोट भी बंद है। यहाँ पे मेरा एसी बंद है, उस पर कोई रीडिंग नहीं है, देख सकते हो यहाँ बंद है। मैं चाहता हूँ कि एक घंटे बाद मेरा एसी चालू हो जाए। मैं चाहता हूँ मेरा एक घंटे बाद एसी चालू हो जाए। तो टाइमर पे आऊँगा मैं, सबसे पहले इस पर क्लिक करूँगा, इस बटन दबाऊंगा। देखिए यहाँ पे दो आ रहा है। अब आपको शायद दिक्कत आ जाएगी। देखिए यहाँ पे लिखा है ऑन, यानी कि ऑन होएगा दो घंटे बाद। ये दो घंटे रीडिंग, जो दो रीडिंग दिखा रहा है ये आवर है, तो ये मिनट नहीं है, ध्यान रखिएगा। मैं चाहता हूँ कि एक होए। अब मैं इसे अगर दोबारा प्रेस करूंगा तो बढ़ता चला जाएगा। तो आपको क्या करना है, इसे दबाए रखना है और इसे चौबीस से वापसी आपको इसे लेके आना है एक पे। जैसे आप चौबीस पे लेके जाओगे इसे, तो वापसी एक पे आ जाएगा, जीरो पॉइंट पाँच यानी आधा घंटा, और ये एक। मैं चाहता हूँ एक घंटे बाद ये चालू हो जाए। तो टाइमर मैंने यहाँ पे एक घंटा सेट कर दिया। कंफर्म करते हैं इसे एसी के सामने, तो एक घंटे बाद मेरा एसी चालू हो जाएगा। यहाँ पे ऑप्शन आ चुका है, देखिए यहाँ पे कूलिंग का ऑप्शन आ चुका है। एक घंटे बाद मेरा एसी ऑटोमेटिक चालू हो जाएगा। अब मान लीजिए मेरा एसी चालू है, मैंने एसी चालू कर दिया, देख सकते हो मेरा एसी चौबीस पर है अभी। मैं चाहता हूँ कि मेरा जो एसी है वो एक घंटे बाद, दो घंटे बाद अपने आप बंद हो जाए, क्योंकि जब रात को लोग सोते हैं तो बारह एक बजे सोते हैं और जब नींद लग जाती है तो उनका एसी चलता ही रहता है। तो सेम तरीका है, यहाँ पे टाइमर पे आते हैं हम। यहाँ पे देखिए सोलह दिखा रहा है यहाँ पे टाइमर है, क्योंकि मैंने इसे बढ़ा दिया गलती से। तो मैं वापस इसको बढ़ाऊंगा, ऐसे करके बटन दबाऊंगा बार बार और इसे एक लेके आऊंगा। मैं चाहता हूँ कि तीन घंटे बाद मेरा एसी बंद हो जाए। तीन मैंने करा, देखिए ऊपर ऑफ दिखा रहा है, ये ऑफ के लिए सेटिंग है। मैंने तीन प्रेस करा। अगर ये ऑप्शन हट जाता है तो आप बटन दोबारा दबाओगे तो आ जाएगा। अब इसे आप एसी के सामने प्रेस कर दीजिए। मैं इसे करता हूँ यहाँ पे टाइमर का, ये मैं तीन करता हूँ उसको दोबारा और इसे कंफर्म और कैंसिल कर देता हूँ। अब देखिए तीन घंटे बाद मेरा एसी ऑटोमेटिक बंद हो जाएगा। तीन पे रीडिंग सेट हो चुकी है। देखिए जो ऑफ वाला ऑप्शन है अब ये ब्लिंक नहीं कर रहा है, यानी मेरी रीडिंग सेट हो चुकी है।
और यहाँ पे एक कंफर्म और कैंसिल का बटन है, इससे आप कंफर्म कैंसिल कर सकते हो। अगर मुझे कैंसिल करना है, मैं चाहता हूँ कि ये बंद ना हो तीन घंटे बाद, तो मैं यहाँ पे कंफर्म या कैंसिल वाला बटन जो भी आपको दिख रहा है इसे यहाँ पे इसके सामने प्रेस करूँगा। तो देख सकते हो अब यहाँ पे जो टाइमर वाला रीडिंग है ये ब्लिंक कर रहा है, यानी अभी काम नहीं करेगा। शायद आप समझ गए होंगे। आप एक दो बार प्रैक्टिस करिए, आपको समझ में आ जाएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई बड़ा इसमें रॉकेट साइंस नहीं है। वीडियो पसंद आई है लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।